Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आ गए हम आज फिर से आपका एक नया टेस्ट पेपर लेकर। अब इस टेस्ट पेपर के बारे में हम थोड़ा सा मुश्किल से एक या दो मिनट बाद डिस्कस करते हैं, आपको कुछ बताना है। हमारे चैनल पे हम बहुत प्रयास करते हैं कि आप सभी की एजुकेशन बहुत ही अच्छे से चले, किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम आपको फेस ना करनी पड़े। इसीलिए हमारे चैनल पर आपको 100% फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराई जाती है। हम कभी ऐसा नहीं करते कि आपको दो वीडियोस फ्री में दें और उसके बाद हम आपसे बोलें कि इसके आगे का कंटेंट आपको देखने के लिए, आगे के वीडियोस देखने के लिए आपको कुछ पेमेंट करना पड़ेगा या कोई पैकेज परचेज करना पड़ेगा। ऐसा हम बिल्कुल भी नहीं करते। आप जितने भी वीडियो जब चाहें देख सकते हैं बिना किसी बाधा के, हमें कुछ भी इसके लिए पेमेंट नहीं चाहिए होता है। तो हमारे साथ बने रहिए। जैसे कि आप हमारे पीछे स्लाइड में देख भी रहे हैं कि यहाँ मैग्नेट ब्रेन पर जो टेस्ट पेपर हैं वो 100% फ्री हैं। सिर्फ यह टेस्ट पेपर ही नहीं, जितना भी आप सिलेबस के, एक्सप्लेनेशन के, एनसीईआरटी सोल्यूशन, एमसीक्यूज, जितना कुछ भी आप देखना चाहेंगे सभी टोटली फ्री मिलेगा, किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक का। और साथ ही साथ आपका state board, Hindi medium, English medium, olympiad, NTSE, जितनी भी क्लासेस का आप देखना चाहें टोटली 100% फ्री मिलेगा। अब आते हैं हम आज की वीडियो पर। आज का वीडियो जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैग्नेट ब्रेन टेस्ट पेपर है, क्लास 4 से लेकर 12 तक के ऑल सब्जेक्ट के हमारे ये पर चैप्टर के हम आपके लिए टेस्ट पेपर लेकर आ रहे हैं, ताकि कोई भी क्लास में आपका टेस्ट पड़े, रिवीजन हो, कुछ भी हो, आप फटाफट इन टेस्ट पेपर के थ्रू जो है एक क्विक रिवाइज कर ले और आपके लिए सभी एग्जाम्स और टेस्ट बहुत ही ईजी हो जाए। ये टेस्ट पेपर के पीडीएफ आपको 2 दिन पहले अवेलेबल कराए जा चुके हैं। अब उसका हम सोल्यूशन आज लेकर आए हैं, तो आगे देखते हैं कि कौन सी क्लास है और कौन सा चैप्टर है। तो आज की हमारी क्लास है eleventh, eleventh Hindi course plus elective व्याकरण। वो पोर्शन जो हमारे किसी बुक से नहीं आता, हमें अलग से दिया जाता है, वो पोर्शन का है। तो आज जो हमारा वीडियो है वो है patra lekhan पे। आपको जैसे पीडीएफ पहले मिला है, उसमें आपके सामने 4 पत्र रखे गए हैं, जिसमें 2 औपचारिक हैं, 2 अनौपचारिक हैं। इनको लिखने का क्या तरीका रहेगा, क्या-क्या चीजें हैं, सभी को हम यहाँ पर ध्यानपूर्वक बता रहे हैं, उन्हें जरूर देखिएगा और समझिएगा, क्योंकि मेन के जो patra lekhan होता है ना, उसमें फॉर्मेट बहुत जरूरी होता है। फॉर्मेट आपने सही लिया, फिर उसके अंदर का कंटेंट आप इजीली दे सकते हैं। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहला जो हमारे पास आ रहा है प्रश्न वो है, बैंकिंग सेवा भर्ती बोर्ड नई दिल्ली के सचिव को लिपिक के पद के लिए अपनी योग्यताओं का विवरण देते हुए आवेदन पत्र लिखना है। तो यहाँ पर हमें एक आवेदन पत्र लिखना है। आवेदन पत्र औपचारिक पत्रों के अंतर्गत आता है। तो औपचारिक पत्र का कैसा हमारा फॉर्मेट रहेगा, इसे अब ध्यान से देखिएगा।
क्या है सबसे पहले सेवा में प्रमुख सचिव बैंकिंग सेवा भर्ती बोर्ड नई दिल्ली। तो अब आप जो जिसको पत्र लिख रहे हैं उसका नाम तो हम नहीं जानते, नहीं जानते तो उसके पद नाम, जगह के नाम से हम यहाँ पर शुरू कर देते हैं। फिर उसके बाद आते हैं हम विषय। विषय में अब हम किस के लिए कर रहे हैं, हम लिपिक पद हेतु हम यहाँ पर पत्र लिख रहे हैं, तो हमने यहाँ लिख दिया लिपिक पद हेतु। विषय, औपचारिक पत्रों में विषय बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। अच्छा, कुछ ये भी चीजें होती हैं कि बहुत से जो लेटर्स आते हैं उनमें सेवा में लिखा जाता है या नहीं। अब सेवा में हम तब लिखते हैं जब हम किसी से किसी तरह का, जैसे हम जैसे आप लोग स्कूल्स कॉलेज स्कूल्स में लिखते हैं तो वहाँ क्या है, हम प्रधानाचार्य की सेवा में हैं तो हम सेवा में लिखेंगे। हम कहीं कार्यरत हैं, हम छुट्टी चाहते हैं, इंक्रीमेंट चाहते हैं, कुछ भी है, हम किसी संस्था, ऐसी संस्था जहाँ पे हम कार्यरत हैं तो उस जगह हम सेवा में लिखेंगे। अब इसमें सेवा में यहाँ तो हम नहीं हैं, तो यहाँ पर हम सेवा में क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि हम उनकी सेवा में आना चाहते हैं, ठीक है, हम चाहते हैं कि हम वहां पे कार्य करें, तो इसलिए हम उनको बहुत ही रिस्पेक्टफुली करते हुए सेवा में लिखेंगे। जैसे ऐसे हम जैसे आप देते हैं संपादकीय पत्र आप लिखते हो, तो संपादकीय पत्र में हमें सेवा में लिखने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं, आप वहां पे नहीं लिख सकते हैं। व्यापारिक पत्र जो हम लिखते हैं उनमें हम नहीं लिख सकते हैं, व्यावसायिक पत्र जो लिखे जाते हैं उनमें भी हम सेवा में नहीं लिखते हैं। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया सेवा में वो जहाँ पे हम किसी के अंडर हों, यानी कि जैसे कोई संस्था जहां हम कार्य कर रहे हैं या हमारा स्कूल कॉलेज जहां हम पढ़ रहे हैं, और ये एक ऐसी जगह जहां पर हम कार्य करना चाहते हैं, तो वहां पर हम सेवा में शब्द का इस्तेमाल करेंगे, बाकी जगह पे हम नहीं करते। अब आते हैं प्रमुख सचिव बैंकिंग सेवा भर्ती नई दिल्ली लिपिक। हमने विषय, औपचारिक पत्रों में विषय बहुत महत्वपूर्ण होता है, विषय दीजिए, फिर उसके बाद हम आदरणीय शब्दों के साथ शुरू करते हैं। महोदय, ठीक है, हम महोदय देंगे, उनको रिस्पेक्टफुली चीजें या को करते हुए हम शुरू करेंगे। क्या दिया है, हिंदुस्तान दैनिक पत्र 12 सितंबर 2000 आर के अंक में प्रकाशित विज्ञापन के अनुसार आपके यहाँ लिपिक पद के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। मैं इसी पद के लिए प्रत्याशी के तौर पर स्वयं को प्रस्तुत करना चाहता हूं। अपने संबंध में निम्नलिखित विवरण आपके समक्ष विचारार्थ प्रस्तुत करता हूं। आवेदन पत्र में हम अपना विवरण संक्षिप्त में देते हैं क्योंकि इसके साथ हमारा बायोडेटा जुड़ू, जुड़ा होता है, इसलिए हम यहाँ पर आवेदन पत्र में संक्षिप्त विवरण अपना देते हैं। तो कैसे देते हैं, नाम है अभिषेक कुमार, पिता का नाम श्री कुंदन लाल साहा, जन्मतिथि 11 जुलाई 1900, पत्राचार का पता यानी कि आपका एड्रेस, आपने एड्रेस दे दिया। तो ये हमारा जो इनिशियल था ये हमने, क्योंकि जब हम बायोडेटा लिखते हैं तो उसमें माता का नाम, पिता का नाम, फोन नंबर सब कुछ देते हैं, तो यहाँ पर हम थोड़ा हल्का सा देंगे। अब शैक्षणिक योग्यताओं को भी हम यहाँ पर दे देंगे। बायोडेटा में हम पूरी तालिका बनाते हैं इसलिए यहाँ पर हम हल्का देंगे। कैसे देते हैं, हाई स्कूल हमने किया राज बाल उच्च विद्यालय नजफगढ़ से इकहत्तर परसेंट में किया।
दूसरा हमने दिया सी सी एस स्कूल राज बाल उच्च विद्यालय नजफगढ़ में सी एस किया। फिर बीए किया हमने दिल्ली विश्वविद्यालय से दिल्ली अड़सठ परसेंट पे, एमए किया दिल्ली विश्वविद्यालय इकसठ परसेंट पे। तो ये हमने यहाँ पर इस तरीके से दिया। फिर आते हैं पाठ्येतर गतिविधियां, यानी कि पढ़ने के अलावा जो हमारी गतिविधियां रही हैं। सांस्कृतिक एवं साहित्यिक गतिविधियों में सक्रिय रूप से भागीदारी रही है। मैं आशा करता हूं कि लिपिक पद हेतु मेरी उम्मीदवारी पर आप सकारात्मक प्रत्युत्तर देंगे। फिर हमारी जो आशा है उसको हम करते हुए पत्र का अंत करेंगे। कैसे? धन्यवाद भवदीय, धन्यवाद देंगे, भवदीय लिख देंगे, फिर अपना नाम लिखेंगे और अंत में डेट डालेंगे। अब संलग्न यानी कि अब इसके साथ हम क्या चीज जो है जिनकी फोटोकॉपीज दे रहे हैं, क्योंकि एक आवेदन पत्र है तो उसके साथ हमें फोटोकॉपीज देनी पड़ती है। क्या क्या है? प्रमाण पत्रों एवं अंक तालिकाओं की फोटोग्राफी, मतलब जितनी भी हमने अभी अंदर यहाँ पर हमने जितने भी क्लासेस के बारे में यहाँ दिया, हाई स्कूल आपका क्या कहते हैं C S, B A, M A, इन सभी की अंक तालिका और प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी जो है वो इनके साथ अटैच की गई है। तो ये आप यहाँ पर अंत में जरूर लिखेंगे इस तरीके। तो आवेदन पत्र इस तरीके से तैयार किया जाता है। फॉर्मेट आप ध्यान रखिए, सबसे पहले जिनको हम पत्र लिख रहे हैं उनका पद नाम, पता, ये सारी चीजें लेंगे, विषय लिखेंगे, आदरणीय शब्दों के साथ उनको संबोधन करते हुए शुरू करेंगे, अंत के साथ धन्यवाद देंगे, धन्यवाद के बाद हम अपना नाम देंगे, फिर अंत में दिनांक देंगे। अच्छा, कुछ जगह पे हमें पता एड्रेस देना पड़ता है, कुछ औपचारिक पत्र होते हैं जिनमें एड्रेस देना पड़ता है। तो ये एड्रेस हम कैसे देते हैं, जैसे हम नगर पालिका को लिख रहे हैं, बिजली बोर्ड को लिख रहे हैं, तो हम जैसे एरिया के लिए अपना एरिया जो भी है हम वो एरिया को डाल देते हैं, तो वहां हमें अपना पूरा पोस्टल एड्रेस नहीं लिखना होता है। पोस्टल एड्रेस हम किस कंडीशन में लिखते हैं? पोस्टल एड्रेस जहां पर हम कोई चीज अपने पते पर मंगवा रहे हैं, जैसे ऑनलाइन कंपनी से हम कुछ कोई चीज मंगवा रहे हैं, या हमने किसी पुस्तक विक्रेता को लिखा है हम कोई चीज मंगवा रहे हैं, तो उस कंडीशन में जब हम अपने घर पे कोई चीज मंगवाते हैं तब अपने नाम के नीचे यहाँ पर नाम, मतलब यहाँ पर नाम के नीचे जो है यहाँ पर जो है अपना पता लिख देते हैं पूरा। जहां पर पूरे पते की आवश्यकता नहीं वहां पर हम अपना इनिशियल एड्रेस दे देते हैं। ये इस तरीके से लिखा जाता है। अब हम आते हैं अपने दूसरे पत्र पे। दूसरा पत्र क्या है? चुनाव के दिनों में आपके शहर की दीवारें नारे लिखने और पोस्टर चिपकाने से गंदी हो गई हैं। इस समस्या की ओर ध्यान आकृष्ट करते हुए किसी समाचार पत्र के संपादक को पत्र लिखिए। तो ये एक संपादकीय पत्र है। संपादकीय पत्र औपचारिक पत्रों में आता है। तो इसको कैसे लिखेंगे देखिए यहाँ पर। अब आपको हमने अभी जस्ट थोड़ी देर पहले एक चीज समझाई थी कि सेवा में कहाँ पे लिखा जाता है, कहाँ नहीं लिखा जाता। अब जैसे यहाँ पर सेवा में आया है तो ये एक गलत ऑप्शन है, याद रखना। यहाँ पर जान के हमने आपके लिए सेवा में लिखा है। बहुत से बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि सेवा में कहाँ लिखना है कहाँ नहीं लिखना। फिर से समझा रही हूं, सेवा में जो आएगा वो ऐसी जगहों पर आता है जहां हम किसी संस्था के अंतर्गत हों या अंतर्गत होना चाहते हैं।
और सही जगह जैसे यहाँ पर है तो यहाँ पर हम समस्या की ओर एक ध्यान आकर्षित कर रहे हैं, तो हम संपादक के अंतर्गत नहीं आना चाहते, ना ही हम आ रहे हैं, ना ही हम काम करते हैं और ना ही करना चाहते हैं। तो इस स्थिति में ये सेवा में शब्द नहीं आएगा। क्लियर करिएगा चीजें कहाँ आती हैं कहाँ नहीं, क्योंकि सब मोस्टली क्या होता है, सब लोग औपचारिक पत्रों में सेवा में पहले लिख देते हैं, तो ये आपको लिखना ही नहीं है। सबसे पहले हम जिसको पत्र लिख रहे हैं उसका पद का नाम, संपादक हैं वो लिखेंगे, फिर कहाँ पर हैं, कौन सी जगह है, इसको मेंशन करेंगे। उसके बाद हम आते हैं विषय पर। विषय क्या है, शहर भर की दीवारें गंदी होने के संदर्भ में। क्लियर आपको ये चीज सेवा में की चीज कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। हम यहाँ पर देने के बाद में जब हम विषय दे देंगे, विषय देने के बाद में हम क्या देते हैं, हमने बोला आप रिस्पेक्टफुली शब्दों के साथ स्टार्ट करेंगे। महोदय, इस पत्र के माध्यम से चुनावी नारों और पोस्टरों से होने वाली गंदगी के संदर्भ में मैं अपने विचार व्यक्त करना चाहता हूं। कृपया मेरे निम्नलिखित विचार पाठकों के पत्र नामक स्तंभ में प्रकाशित कर मुझे अनुग्रहित करें। तो अब क्या है, जो अखबार में अखबार आता है ना, न्यूज़पेपर आता है, उसमें एक पृष्ठ होता है संपादकीय पृष्ठ, उसमें एक कॉलम होता है जिसमें संपादक के नाम पत्रों को छापा जाता है। तो आप अपना पत्र वहीं छपवाने की रिक्वेस्ट कर रहे हैं। तो क्या है, इस शहर में इस समय इस समय में शहर चुनाव का माहौल है। चुनावों के नाम पर मनमानीपन एवं अनुशासनहीनता लोकतंत्र की अपरिपक्वता का परिचायक है। राजनीतिक दलों के कार्यकर्ता जहां जी चाहे पोस्टर चिपका देते हैं, नारे लिख देते हैं और वह भी काले, सफेद और लाल पेंट से। वे यह भी ध्यान नहीं रखते कि जिन सूचना पटों पर शहर, गली, मोहल्ले, संस्थान आदि के नाम या मोबाइल नंबर लिखे रहते हैं, उन पर पोस्टर लगाने से पता ढूंढने वालों को काफी परेशानी होती है। आप देखते हैं चुनाव के दौरान बहुत सारे होर्डिंग, पोस्टर, झंडियां सब कुछ लग जाता है और जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन वाले बोर्ड्स होते हैं जहां पे आपको गली का नाम या कुछ लिखा हुआ है, अगर उसके ऊपर भी पोस्टर लगा देते हैं तो फिर एड्रेस ढूंढने में बहुत परेशानी होती है। चुनावों के बाद कोई राजनीतिक दल या सरकारी संस्था इनकी खोज खबर नहीं लेती ताकि उन पोस्टरों और नारों को साफ करवा दिया जाए। मुझे लगता है कि यह प्रजातंत्र का बड़ा मजाक है। मतलब चुनाव के दौरान आपने प्रमोशन तो कर दिया, लेकिन उसके बाद आपने इनको हटाने की कोई जिम्मेदारी नहीं निभाई। इस बारे में चुनाव आयोग को आगे आना चाहिए और कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए। जिन नागरिकों की दीवारें या दरवाजे गंदे हुए हैं उन्हें उचित हर्जाना दिया जाना चाहिए। यह हर्जाना उसी दल से मिलना चाहिए जिस राजनीतिक दल का पोस्टर चिपका हो। तो यानी कि जिनकी दीवारों पर, जगहों पर ये पोस्टर चिपके हैं उनको मुआवजा, हर्जाना मिलना चाहिए। और कहाँ उन्हीं से मिलना चाहिए जिस राजनीतिक दल के वो पोस्टर हैं। फिर अंत करेंगे आप धन्यवाद भवदीय, आप अपना नाम देंगे और फिर उसके बाद दिनांक डालेंगे। यहाँ पता का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, इसलिए हमें पता डालना ही नहीं है।
तो ये हमारा एक नेक्स्ट हमारा अब आ चुका दो औपचारिक पत्र हमने देख लिए। अब हम आते हैं नेक्स्ट हमारा अनौपचारिक पत्र है। क्या है? आपके छात्रावास एवं विद्यालय में बिजली अनियमित ढंग से आती जाती रहती है, इससे होने वाली असुविधाओं का उल्लेख करते हुए अपने पिताजी को पत्र लिखे। मतलब आप जिस हॉस्टल में रहते हैं वहां बिजली बहुत आती जाती है, इससे आपको असुविधा हो रही है, इस चीज की जानकारी देते हुए अपने पिताजी को पत्र लिखना है। औपचारिक अनौपचारिक पत्रों में फर्क होता है। जिन लोगों को हम जानते हैं, हमारे परिवार के, हमारे मित्र के, हम उनको जब पत्र लिखते हैं तो वो अनौपचारिक पत्रों की कैटेगरी में आता है। औपचारिक पत्र वो होते हैं जो हम किसी कार्यालय या संस्था को मिलते हैं और जिन्हें हम नहीं जानते हैं, तो वो हमारे किस में आते हैं, वो आते हैं हमारे औपचारिक पत्रों में। ये आपको डिफरेंस समझ आ गया, औपचारिक अनौपचारिक। औपचारिक पत्रों का फॉर्मेट मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ पर हम देखेंगे अनौपचारिक पत्रों का फॉर्मेट कैसे लिखा जाता है। तो जब हम अनौपचारिक पत्र लिखना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम दो या तीन लाइन में एड्रेस देते हैं। तो ये एड्रेस कहाँ का होता है? ये एड्रेस हमारा होता है, यानी कि हम पत्र लिख रहे हैं, हमारा एड्रेस है जहां हम रहते हैं। अब इसमें आपको पूरा अपना पोस्टल एड्रेस देने की जरूरत नहीं है, इनिशियल एड्रेस दीजिए, बहुत है। तो यहाँ पर आप दो लाइन, दो या तीन लाइन में अपना एड्रेस देंगे। उसके बाद दिनांक डालेंगे। अब दिनांक लिखने का भी फॉर्मेट जो है औपचारिक अनौपचारिक पत्रों में अलग-अलग होता है। अब आप यहाँ पर देख रहे हैं 19 मार्च 2000, तो यहाँ ये आपका अनौपचारिक पत्रों को लिखने का, ये अनौपचारिक पत्र में हम इस फॉर्मेट में लिखते हैं। लेकिन अगर हम यही डेट औपचारिक पत्र में डालेंगे तो इसका फॉर्मेट किस तरह के होगा, 19 2, ये इस तरीके से आपका जो पड़ेगा ये किस में होगा, ये औपचारिक पत्र में होगा। ठीक है, औपचारिक पत्र में इस तरीके से पड़ता है और अनौपचारिक पत्र में इस तरीके से पड़ता है। ये हमारा फॉर्मेट होता है, इसको आपको ध्यान रखना है। तो ये हम अनौपचारिक कर रहे हैं तो ये इस तरीके से पड़ेगा। पूज्य पिताजी, आप पिताजी को पत्र लिख रहे हैं तो क्या लिखेंगे, पूज्य पिताजी सादर चरण स्पर्श। मैं यहाँ कुशलता पूर्वक हूं तथा आशा करता हूं कि आप लोग भी सकुशल होंगे। मेरी पढ़ाई ठीक से चल रही है, लेकिन बिजली की समस्या बड़ी हो, खड़ी होने के कारण इसमें थोड़ी बाधा आ रही है। आजकल बिजली बोर्ड की ओर से नित्य बिजली की कटौती की जा रही है। कई बार तो बिजली उसी समय कटती है जब पढ़ने का समय होता है। शाम को प्रतिदिन 6 से 9 बजे रात तक बिजली गायब रहती है, जो पढ़ने का अत्यंत उपयुक्त उपयुक्त समय होता है। बिजली की अनुपस्थिति में सारी एकाग्रता भंग हो जाती है और मच्छर भी बहुत काटते हैं। हमारे छात्रावास में जनरेटर की सुविधा भी नहीं है। इस समस्या के कारण मेरी ही नहीं सभी विद्यार्थियों की पढ़ाई पर बुरा प्रभाव पड़ रहा है। इसका सीधा असर परीक्षा परिणाम पर पड़ेगा। तो ये समस्या आपको पिताजी को बतानी थी तो आपने इस तरीके से बताया। आगे आप लिख रहे हैं, मेरी कोशिश रहती है कि बिजली रहने के समय पर अधिकतम सदुपयोग पढ़ने में किया जाए, लेकिन बिजली कटौती के अनिश्चित समय के कारण इसमें भी काफी व्यवधान हो रहा है। इस समस्या का समाधान कैसे किया जाए, इस पर मुझे सुझाव भेजिए। घर के सभी लोगों को यथा योग्य अभिनंदन, आपका पुत्र और नाम। तो यहाँ पर आप जैसे ये हमने दिया है, घर के सभी सदस्यों को यथा योग्य अभिनंदन, माता जी को चरण स्पर्श, पिताजी को आप चरण स्पर्श कर ही चुके हैं, छोटे भाई और बहन को प्यार, या बड़े भाई हैं उनको चरण स्पर्श, बड़ी बहन है उनको चरण स्पर्श। तो इस तरीके से आप अभिनंदन। अगर सबको अलग अलग नहीं लिखना चाहते तो सबको इस तरीके घर के सभी लोगों को यथा योग्य अभिनंदन, मतलब जो लोग जिस पोस्ट में हैं उनको इस हिसाब से अभिनंदन भेजता हूँ। आप इस तरीके लिख के आपका पुत्र, क्योंकि आप उनके पुत्र हैं, आपका आज्ञाकारी पुत्र या आपका पुत्र जो भी आप देना चाहें वो, और उसके बाद नाम। तो पुत्र पुत्री, आज्ञाकारी पुत्र होगा और आज्ञाकारिणी पुत्री होगी, ये आपको ध्यान रखना होगा। ठीक है, तो अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट पत्र पे। दूसरा पत्र है हमारा, यानी कि चौथा पत्र है, लेकिन ये भी अनौपचारिक पत्र है। क्या है? आपके विद्यालय में होने वाले वार्षिकोत्सव में आपको पुरस्कृत किया जाएगा। आप चाहते हैं कि पिताजी भी इसे देखें, पिताजी को बुलाने के लिए पत्र लिखिए। यानी कि आपके स्कूल में जो है, आपके जो यहाँ पढ़ रहे हैं वहाँ पे एनुअल फंक्शन होने वाला है, तो आपको वहाँ पे पुरस्कार मिलेगा आपके अच्छे कार्य के लिए। तो आप चाहते हैं कि जब आपको पुरस्कार मिल रहा हो तो आपके पिताजी वहाँ पर आए, तो इसके लिए आप पिताजी को यहाँ पर बुलाना चाहते हैं अपने पास, तो उनको बुलाते हुए आपको पत्र लिखना है। कैसे लिखेंगे देखिए, फिर से वही, सबसे पहले आपको अपना क्या लिखना है, एड्रेस लिखना है। दो से तीन लाइन में आप एड्रेस लिखेंगे, फिर दिनांक पे ध्यान दीजिए, सात मार्च 2000 इस तरीके से लिखेंगे। फिर पूज्य पिताजी सादर चरण स्पर्श। ठीक है, अब जैसे लड़कियां लिख रही हैं तो वहां चरण स्पर्श लड़कियां नहीं लिखेंगी, तो सा, सादर नमस्कार या सादर प्रणाम इस तरीके से आप लिख सकते हो। फिर आपका स्नेहसिक्त पत्र तथा पत्र यथा समय प्राप्त हो गया था, यानी कि बहुत ही प्यार भरा पत्र समय से प्राप्त हुआ था। कार्य की व्यवस्था के कारण पत्रोत्तर में विलंब के लिए क्षमा प्रार्थी हूं, मतलब काम में बिजी था इसलिए उत्तर नहीं दे सका, इसके लिए क्षमा मांगता हूं। वस्तुतः पिछले एक माह से हम विद्यालय के वार्षिकोत्सव की तैयारी में लगे हुए हैं। कल ही यह वार्षिकोत्सव आयोजित किया जाएगा।
कार्यक्रम का संक्षिप्त विवरण इस प्रकार है। अब आप कार्यक्रम का विवरण दे रहे हैं, क्योंकि विवरण देते हुए पत्र लिखना है और बुलाना भी है, तो विवरण दीजिए। गत सबसे पहला जो रहेगा, गत वर्षों की भांति इस वर्ष भी विद्यालय को दुल्हन की तरह सजाया जाएगा। इस अवसर पर माननीय शिक्षा निदेशक तथा अनेक गणमान्य अतिथि उपस्थित रहेंगे। दूसरा है, सरस्वती वंदना के साथ वार्षिकोत्सव के कार्यक्रम का शुभारंभ होगा। इसके पश्चात प्रधानाचार्य अतिथियों का हार्दिक स्वागत करते हुए वर्ष के दौरान प्राप्त हुई स्कूल की उपलब्धियों का उल्लेख करेंगे। फिर सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत किए जाएंगे। इसके अंतर्गत लोक नृत्य, लोकगीत, मूक अभिनय तथा नाटक आदि प्रस्तुत किए जाएंगे। नाटक ही सांस्कृतिक कार्यक्रम का सबसे प्रमुख आकर्षण होगा। अधिकार का रक्षक नामक इस नाटक के प्रमुख पात्र सेठ घनश्याम दास का अभिनय मैं ही करूंगा। तो अभिनय वो कर रहे हैं, उन्होंने ये भी बताया कि मैं क्या चीज कर रहा हूं। नेक्स्ट है, इस अवसर पर कला प्रदर्शनी का भी आयोजन किया जाएगा। इस प्रदर्शनी में नन्हे मुन्ने कलाकारों के चित्रों को प्रदर्शित किया जाएगा। सांस्कृतिक कार्यक्रम के बाद मुख्य अतिथि माननीय शिक्षा निदेशक विद्यालय की गतिविधियों में भाग लेने वाले विद्यार्थियों को पारितोषिक प्रदान करेंगे। पुरस्कार पाने वालों में मैं भी शामिल रहूंगा, इसलिए मैं चाहता हूं कि इस अवसर पर आप भी उपस्थित रहें। शेष सब कुशल है। मेरे मित्र भी आपको अपना अभिवादन भेज रहे हैं। माता जी को मेरा प्रणाम कहिएगा। आपका पुत्र और अंत में नाम लिख दीजिएगा। तो इस तरीके से ये पत्र हमारा यहाँ पर समाप्त हो जाएगा। तो अब आपको समझ में आ गया कि औपचारिक पत्रों का फॉर्मेट कैसा रहेगा, अनौपचारिक पत्रों का फॉर्मेट कैसा रहेगा। पूरी तरीके से ये चीज क्लियर हो चुकी है। फॉर्मेट का ध्यान रखना है, अंदर के मैटर्स को आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। ध्यान रखिएगा छोटे पत्रों को नहीं लिखना है, इसमें वर्ड लिमिट्स आपके पास रहती हैं, तो उन वर्ड लिमिट्स का आपको बहुत ही ज्यादा ध्यान रखना है। हमारे चैनल को आप यानी कि magnetsbrain.com को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इससे आपको आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन टाइम से मिलते रहेंगे, जिससे आपको पता रहेगा कि आपके कौन से सब्जेक्ट कौन से टॉपिक का वीडियो आने वाला है। हमारे चैनल पे आपको जितना भी कंटेंट प्रोवाइड कराया जाता है बहुत ही उच्च क्वालिटी का होता है, साथ ही ये टोटली अरेंज्ड होता है। आपका क्लास वाइज, आपका subject wise, book wise, chapter wise, top और साथ ही टॉपिक वाइज टोटल सब कुछ अरेंज रहता है। ये नहीं कि आपको एक टॉपिक पढ़ने के बाद दूसरा टॉपिक ढूंढने के लिए परेशान होना पड़े, उसका लिंक आपको तुरंत ही मिल जाता है। साथ ही टीचर्स बहुत ही एफर्ट्स के साथ पढ़ाते हैं, आपको हर एक चीज़ टोटली क्लियर करने की कोशिश करते हैं कि कहीं पर किसी भी तरह की आपको परेशानी का सामना ना करना पड़े। इसलिए हमारे साथ बने रहिए, हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.